Hello dear students, Welcome to my YouTube channel, मैं दिपांकर सर सभी विद्यार्थियों का इस चैनल पर स्वागत करता हूँ बच्चो आज हम लोग एक नया वीडियो स्टार्ट कर रहे हैं, ये वीडियो को नाम है Problems in AM, GM, HM Inequality तो जो बच्चे इस चैनल पर न्यू है, वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को जादा से जादा स्टूडेंट्स में सेर करें ताकि ये जो वीडियो है हम लोगों का, ये maximum number पर स्टूडेंट तक पहुंच सके तो बच्चो आज का जो वीडियो है, ये काफी इंट्रेस्टिंग होने वाला है इस इंट्रेस्टिंग वीडियो में आपको क्या-क्या आज डिसकस करूँगा वो मैं आपको बता देता हूँ सबसे पहले आप देखो, आज हम लोग J.E.M.S. Advanced Board के previous years के questions को देखेंगे AM, GM, HM inequality में इसके अलावा आज हम लोग trick को भी देखेंगे कि AM, GM, HM का inequality के problem को लगाने का trick क्या होता है इसके अलावा आपको ये रहेगा कि आप एक ची जान लीजिए कि ये जो AM, GM, HM का inequality का concept है ये हर साल J.E.M.S. Advanced में एक question जरूर आता है तो आज हम लोग ये भी देखेंगे कि कुछ guaranteed questions in J.E.M.S. 2020 May June वाले attempt में, J.E. Advanced 2020 वाले attempt में या board examination जो होगा 2021 में, application of AM, GM, HM inequality में इस पे भी होगा तो इन सारे aspects को आज हम लोग discuss करेंगे तो चलिए सबसे पहले हम लोग शुरू करते हैं इस वीडियो को इस वीडियो को आप सुरू से अन तक देखिएगा जिससे क्या होगा कि आपको detail concept पता चले और आपको जो हम लोग अभी problems को discuss करेंगे तो वो problems के थूरू आपको पता चले कि कैसे हम लोग questions में AMGMHM inequality को apply करते हैं तो बच्चों देखिए सबसे पहले आपको trick बताता हूं कि ऐसे तो AMGMHM क्या एक तरह से टूल है यह कहीं लिखावानी रहेगा question में कि आपको AMGMHM inequality को use करना है लेकिन इसका trick कि आपको कि अगर question में कभी भी some of a positive number and its reciprocal some of a positive number and its reciprocal जैसा कुछ number आपको अगर दिखाई दे तो आप समझ जाईएगा 99% chance है कि जही के उस question में चाहिए वो means का हो या advance का हो या board में हो उस question में concept of AMGM inequality लगेगा यह 99% chance अब चो और यह जो हमने 99% chance लिख दिया है यह काफी experience और काफी research करने के बाद इस चीज़ को हमने develop किया है कि अगर कोई भी question में आपको sum of a positive number and its reciprocal दिखाई दे तो आप समझ जाईए कि उस question में AMGM HM का inequality लगेगा तो यह चीज़ आपको i trick है यह आपको समझना है ठीक है इसके अलाबा इस वीडियो को अगर हम लोग देखेंगे तो आप समझ लिजेगा कि हर साल जेई means हो या जेई advance हो या board में भी हो ठीक है न आपको AMGM HM inequality से question पूछा जाएगा तो हम यह expect कर रहे हैं कि जो जेई means का 2020 का May June का attempt होगा इसमें definitely AMGM HM Cinequality पे question आएगा इसके अलाबा advance में भी question आएगा थोटा difficulty level हाई हो जाएगा और यह जो board examination होने वाला है 2021 में इसमें भी direct नहीं पूछा जाएगा लेकिन application जरूर पूछा जाएगा तो चलिए हम लोग ठीक है तो आप देखिए सबसे पहले मैंने question लिया हूँ यहाँ पर मैं मैंने question लिया previous year का आप इस question को ध्यान से देखिएगा कि let a lies a कोई number है वो किसके बिच मलाई कर रहा है 0 to x a lies between 0 to x then the minimum value of the expression log x to the base a plus log a to the power base x यहाँ एक expression है log x to the power base a plus log a to the power base x यह question है इस expression का minimum value निकालना है तो सबसे पहले बच्चों उजरा expression को देख लीजिए तो मैंने expression को z माल लिया let z is equal to log x to the power base a plus log a to the power base x अब अगर यह जो log वाला टर्म है इसको अगर expand किया जाए तब देख सकते हो इसको लिख सकते है log x by log a जो log का property है उसको हमने लगा दिया log x to the power base a को लिख सकते है log x divided by log a plus इस expression को भी लिखेंगे plus log a divided by log x यह log का property होता है मैंने लिख दिया यहाँ पर मचो property of log कि log base log b to the power base a तो जो base में रहता है number उसको नीचे denominator में लिख देते हैं तो इसको लिख सकते है log b by log a तो इसको हमने लिख दिया अब यह जो number है आप इस number को गौर से दे रही देखिए log x by log a plus log a by log x तो यह number और यह दोनों number दोनों का sum है और एक दुसरे का reciprocal है यह number and its reciprocal तो आप यहाँ पर में amgm inequality का concept को लगा सकते हैं तो लगाईए apply amgm inequality for यह expression है log x divided by log a and log a divided by log x तो अगर इसको लगाते हैं amgm तो आपको पता है am के लिखते हैं कि दोनों number का sum divided by 2 तो log x divided by log a plus log a divided by log x यह expression divided by 2 greater than equal to अब दोनों का square root लेंगे product करके तो square root of product किसका product log x by log a into log a by log x तो आप देखिए जब number reciprocal है तो सारा cancel out हो गया log x log x cancel log a log a cancel और right hand side मको क्या बचेगा 1 बचेगा और अगर यह denominator को 1 से multiply कर दिंगे तो right hand side में कितना आ जाएगा तो मैं इस expression को ऐसे लिख सकता हूँ log x divided by log a plus log a divided by log x greater than equal to 2 यानि यह जो expression है जिसका हमें value निकालना था इस expression का minimum value कितना हो जाएगा minimum value of z जो कि हमने माना था log x to the power base a plus log a to the power base x कितना हो जाएगा इस expression का minimum value हो जाएगा two तो आप देखिए कि किस तरह से हम लोग इसको use कर लिये ठीक है और इस concept को use करने के पहले हमने देख लिया कि number और क्या है reciprocal है ठीक है तो इसी तरह से एक और question हम लोग discuss करते हैं तो इस question का answer कितना हो जाएगा बच्चो इस question का जो minimum value पूछा गया था इसका answer हो जाएगा two चलिए एक और question हम लोग discuss करते हैं एक और question है यह जैक आया हुआ है पहले इस question को देखिए कि if x and y are positive real numbers x and y are positive real numbers and m,n m,n क्या है और any positive integers m,n भी positive integer है तो आपको यह proof करना है then x power n into y power m divide by whole bracket 1 plus x to the power 2n into 1 plus y to the power 2m यह जो expression है यह greater than कितना हो जाएगा 1 by 4 greater than 1 by 4 यह J.E.1989 का आया हुआ सवाल है J.E.1989 का आया हुआ सवाल है ठीक है अब देखिए यह जो question आया हुआ है यह question 2019 का अप्रेल में जो 2019 का J.E. का अप्रेल का attempt है उसमें repeat कर दिया है बच्चो कितना खुसी का बात है कि J.E. ने same to same question को repeat कर दिया है और ऐसा संयोग बहुत कम मिलता है कि data repeat हो जाए तो आपको मैंने पहले भी बताय था कि अगर आप previous years के question को attempt लेते हो तो आपको उसमें काफी advantage मिलेगा तो देखिए 19 वाला question में क्या पुछ रहा है यह जो expression है जो पिछला case में दिया हुआ था maximum value of the expression x power m into y power n divide by 1 plus x to the power 2m whole bracket into 1 plus y to the power 2n whole bracket इसका maximum value पुछ रहा है ठीक है इसका option दिया है 1 by 2 1 1 by 4 और option d में दिया है m plus n divide by 6 into m into n यह j 2019 का अप्रिल attempt का यह question है अब अच्चो यह जो question अभी हमने previous में दिखाया था 1989 में same question expression को देखिए x power n into y power m divide by 1 plus x power 2n into whole bracket 1 plus y power 2m तो चलिए अगर हम लोग 19 वाला question को solve कर लेंगे ता previous पिछला वाले question को देख लेंगे ठीक है ताप इस expression को लिखिए मैंने इस expression को माल लिया कि let z is equal to x power m into y power n divide by 1 plus x power 2m whole bracket 1 plus y power 2n ठीक है अब यह जो expression है हम इसको ऐसे लिख सकते हैं देखिए तो जरा यह जो expression है z इसको क्या किया हमने यह जो x power m है इसको नीचे में इसको divide कर दिया पहला वाल expression में और y power n है इसको दूसरे वाल expression में divide कर दिया तो divide कर दिया तो z का value कितना आ गया z is equal to z is equal to 1 1 divide by 1 plus x power 2m divide by x power m whole bracket into 1 plus y power 2n divide by y power n whole bracket अब क्या करिए बच्चों यह जो expression है इसको लिख दीजे 1 divide by अब 1 by x power m 1 by x power m plus plus x power 2m divide by x power m कितना हो जाएगा plus x power m whole bracket इसी तरह से यह वाल expression में हो जाएगा 1 by y power n plus y power n कैसे y power n हो गया क्योंकि y power 2n को y power n से divide करोगे तो y power n बचेगा अब इस expression को गौर से देखिए 1 by x power m plus x power m number and its reciprocal number and its reciprocal यहाँ भी क्या है number and its reciprocal तो आपको बताया कि यहाँ पर में दो बार amgm लगाना है तो लगा दीजिए 1 by x power m plus x power m divide by 2 greater than equal to under root 1 by x power m into x power m और जब number और उसका reciprocal होता है और product में लिखते हैं तो product कितना आजाएगा पुछो 1 तो इधर में 1 आजाएगा और यह 2 इधर में आजाएगा तो यहाँ पर में यह जो value मिल रहा है 1 by x power m plus x power m greater than equal to क्या हो गया 2 similarly यह वाला जो expression है इसके लिए हम लोग apply कर सकते हैं 1 by y power n plus y power n greater than equal to क्या हो जाएगा 2 यानि यह जो नीचे वाला expression है इसका इस expression का minimum value कितना हो जाएगा 2 इसका भी minimum value कितना हो जाएगा 2 तो जब denominator minimum होगा तो numerator क्या हो जाएगा maximum तो z max कितना हो जाएगा यहाँ पर में 1 by 2 into 1 by 2 तो z का maximum value हो जाएगा वो कितना हो जाएगा 1 by 4 1 by 4 क्यों 1 by 4 हुआ क्योंकि आपने denominator में आपको 2 put करना है यह दर में 2 put करना है तो 1 by 2 into 1 by 2 यानि कितना हो गया 1 by 4 तो आपको कौन सा option आ गया option C इस question का option हुआ option C, C for Calcutta ठीक है तो बच्चों देखिए यह Jee का question है और यह repeat हो गया कितना खुशी का बात है कि question यहाँ पर repeat हो रहा है और मैंने आपको पहले ही बताया है कि question Jee में 100% repeat होता है ठीक है आपको previous years के questions को अच्छे से command करना है ठीक है बच्चों तो चलिए next question देखते हैं हम लो next question क्या है कि if alpha belongs to 0 to pi by 2 if alpha belongs to 0 to pi by 2 alpha 0 to pi by 2 के बीच में है then under root x square plus x under root x square plus x plus 10 square alpha divide by under root x square plus x is always greater than or equal to यानि यह जो expression है यह always greater than or equal to होगा option A 2 tan alpha option B 1 option C 2 option D 6 square alpha ठीक है यह J 2003 का आया हुआ question है और बहुत ही easy question है आप गौर से देखिए इस expression को J is equal to कितना लिखा हुआ है under root x square plus x plus 10 square alpha divide by under root x square plus x यहाँ पर देखिए बच्चों reciprocal है ना under root x square plus x उपर में है नीचे में भी यहाँ पर में है तो यह क्या है number plus some constant divide by number यानि number और उसका reciprocal दिख रहा है तो number और उसका reciprocal दिखे तो आपको AMGM लगा देना है तो लगा दीजे under root x square plus x plus 10 square alpha divide by under root x square plus x whole divide by 2 greater than equal to square root square root under root x square plus x into plus x under root x square plus x क्या हो जाएगा cancel हो जाएगा और 10 square alpha का square root लेंगे तो कितना बच्चेगा बच्चो 10 alpha और यहाँ पर denominator में 2 है तो जब इसको multiply कर दूँगा तो कितना हो जाएगा 2 tan alpha 2 tan alpha यानि यह जो expression है under root x square plus x plus 10 square alpha divide by under root x square plus x यह greater than equal to कितना हो जाएगा 2 tan alpha यानि यह जो expression है इस expression का यह expression always greater than or equal to कौन सा हो जाएगा 2 tan alpha option a इस question का answer हो जाएगा option a 2 tan alpha a for आमदाबाद ठीक है बच्चो तो देखिये number and reciprocal का कैसे use हो रहा है बार बार हम लो जो जो एके question में use कर रहे है 0, b greater than 0 and c greater than 0 then then the expression whole bracket a plus b plus c into 1 by a plus 1 by b plus 1 by c whole bracket is greater than or equal to option a 3, option b 9, option c 6, option d 1 यह भी जाएगा previous year के आएवे question है ठीक है आप गार से देखिये a plus b plus c 1 by a plus 1 by b plus 1 by c यानि number reciprocal दिख रहा है तो आपको कहीं न कहीं amgm को use करना है तो चलिए देखते हैं question को आप इसको ऐसे लिखे a greater than 0, b greater than 0, c greater than 0 कितने number से बच्चो 3 number a, b, c तो यहाँ पर मैं amgm कितने number पे लगेगा 3 number पे तो लगा दीजे a plus b plus c divide by 3 greater than equal to जब यह दर मैं 3 number होगा तो यहाँ पर मैं cube root हो जाएगा आप देखिए cube root of a, b, c इसको एक number equation दे दिया ठीक है इसी तरह से हम amgm लगाएंगे कौन से numbers पे 1 by a, 1 by b, 1 by c पर तो लगाइए 1 by a plus 1 by b plus 1 by c whole divide by 3 greater than equal to cube root लगेगा cube root 1 by a into 1 by b into 1 by c इसको दे दिया equation number 2 तो एक number equation यह एक number equation 2 अब जो expression का आफको value पूछ रहा है वो इन दोनों left hand side का multiplication है तो हमने multiply कर दिया दोनों को multiplying equation 1 and 2 जब दोनों को multiply करेंगे तो a plus b plus c divide by 3 whole bracket into 1 by a plus 1 by b plus 1 by c whole bracket divide by 3 greater than equal to cube root of a b c cube root of a b c into cube root of 1 by a into 1 by b into 1 by c और आप एक बताईए cube root a b c है और denominator में cube root a b c है तो cancel हो के कितना मिल जाएगा 1 तो इधर cancel हो के 1 हो गया और इधर का denominator का 3 इधर का denominator का 3 multiply हो कितना हो गया 9 यानि a plus b plus c whole bracket into 1 by a plus 1 by b plus 1 by c whole bracket greater than equal to 9 तो यह जो question है इसका answer क्या हो जागा option b 9 option b 9 b for bombay जो आप देखिए बच्चों कि यहाँ पर में amgm को inequality को किस तरह से use कर रहे हैं and maximum number of questions में आपको number reciprocal दिखाई दे रहा है तिस तरह से j e में में expect कर रहा हूँ and 100% यह बात सच होगा कि j e 2020 का जो मैं जून वाला attempt होगा उसमें amgm पे question रहेगा advance में भी question रहेगा तो आप इस topic को अच्छे से command करिए और जब question C or short आ रहा है तो यह चीज़ आपको छोड़ना नहीं है ठीक है मैं next class में इस पे based कुछ और भी difficult questions को या कुछ और questions को practice कराऊंगा ठीक है ताप इस channel को subscribe करिए इस channel पे बने रहेए और भी जो आपके friends है आप उन सब को भी इन channel पे जोड़िए और हम लोग regularly videos update कर रहे हैं और आपको कोई topic में अगर issue है कोई topic में problem है ताप उसको comments में लिखिए ताकि उस topic का भी video आपको provide करे तो बच्चो ये video को आप regularly देखिए और share करिए और video को कभी भी आधा अधुरा मत देखिए अगर देखना है तो अच्छे से देखिए इससे क्या होगा कि आपका 10 minute 15 minute लगेगा लेकिन आप कोई चीज सीख के जाओगे ठीक है और अगर आप कोई चीज को सीखोगे तो आपको बड़ा अच्छा लगेगा और आप सीखने के बाद आगर वो concept को जेए के problems में apply कर रहे है तो बहुत अच्छा फाइदा होने वाला है तो बच्चो मैं क्या करूँगा कि next इसका एक और वीडियो डालूँगा जिसमें इस पी best और difficult level के questions आपको दिखाऊँगा इसके अलावा भी regularly वीडियो अपडेट करते रहेंगे आप इस चैनल पर बने रहे है थैंक्यू बच्चो